Hello Dosto welcome to my YouTube channel electronics puzzle. दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं coupling capacitor के बारे में कि coupling capacitor हम कब यूज करते हैं, कहाँ यूज करते हैं और क्यों यूज करते हैं, इसका पर्पस क्या होता है जब हम सर्किट डिजाइन करते हैं। अगले वीडियो में मैं आपको डिकपलिंग capacitor के बारे में बताऊंगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हम अगले वीडियो आपको अपलोड करें तो तुरंत पता चले। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि capacitor बेसिकली क्या करता है कि एसी सिग्नल को पास करता है, डीसी को ब्लॉक करता है। ये मेन फंक्शन होता है एक capacitor का, ठीक है। तो अब मैं बात करता हूँ कि coupling capacitor क्या होता है। तो बेसिकली जब हमें दो सर्किट को कपल करना होता है कि जब हम एसी सिग्नल को ही सिर्फ पास करा के दो सर्किट को कपल करते हैं, मतलब जोड़ते हैं कि आप चाहते हैं कि पहले सर्किट से जो सिग्नल निकला एसी सिग्नल वो प्योर पूरी एसी सिग्नल दूसरे सर्किट में जाए, उस केस में हम capacitor बीच में लगाते हैं ताकि वो डीसी सिग्नल को पूरी तरह से ब्लॉक कर देता है। तो बेसिकली coupling capacitor का यही काम होता है। कपलिंग से ही पता चल रहा है कि दो सर्किट को कपल करने के लिए यूज किया जाता है, जिसमें एसी सिग्नल सिर्फ पास होती है और डीसी सिग्नल ब्लॉक होती है, ठीक है दोस्तों। अब इस चीज़ को पूरा डिटेल में बात करता हूँ और एक सर्किट लेके समझाता हूँ कि ये कैसे काम करती है और coupling capacitor का पर्पज़ क्या होता है। तो बेसिकली मैंने क्या किया है कि मैंने एक capacitor ले लिया है, मेरे पास पाँच वोल्ट की पावर सप्लाई है और मैंने यहाँ पे एक रजिस्टर, लिमिटिंग रजिस्टर ले रखा है दस किलो ओम का, जो आप देख रहे हो दस किलो ओम का मैंने एक लिमिटिंग रजिस्टर ले लिया है। और मेरे पास एक माइक्रोफोन है और ये मेरे पास capacitor है और मैं इसका पूरा फंक्शनिंग आपको डिटेल में सिखाऊंगा कि ये कैसे काम करता है, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है दोस्तों, जो पाँच वोल्ट की सप्लाई है ना, ये माइक्रोफोन जो है ना इसको ऑन कराने के लिए यूज किया गया और इसके बीच में टेन के का रजिस्टर इसलिए लगाया गया था कि करंट को ये लिमिट कर सके, ठीक है। और उसके बाद आप देख सकते हो डायरेक्ट इसके पॉजिटिव टर्मिनल से capacitor के ये पावर सप्लाई मेरी कनेक्ट है और पॉजिटिव टर्मिनल जो है इस capacitor का वो उससे कनेक्ट है। अब मैं क्या करता हूँ कि जैसे मैं माइक्रोफोन से कुछ बोलता हूँ तो मेरी जो सिग्नल होती है वो साइनोसाइडल सिग्नल होती है, ठीक है। अब वो capacitor के थ्रू पास करा के आउटपुट पे लेना चाहता हूँ, ठीक। ये बेसिकली मैं ये चीज़ इस सर्किट से चाहता हूँ। तो अब क्या होता है कि पाँच वोल्ट की जो सप्लाई है ना मेरे पास, उससे क्या होगा कि ये जो मेरा माइक्रोफोन है ना इसको सप्लाई मिलेगा, मतलब ये ऑन के स्टेट में चला जाएगा, ठीक है। जैसे आप ट्रांजिस्टर के केस में देखते हो कि बेस पे वोल्टेज अप्लाई करते हो तो वहाँ से जो कलेक्टर से करंट पास होने लगता है, तो ये बेसिकली इसको सप्लाई करने के लिए ये जैसे ऑन हो जाएगा ना, इसमें जो हम बोलेंगे वो capacitor के थ्रू पास होते हुए बाहर चला जाएगा, वो ऐसी सिग्नल आपको दिखेगी, ठीक है। तो इस capacitor का बेसिकली काम क्या होता है, ये डीसी सिग्नल को ब्लॉक करता है और ये चार्ज हो जाता है, और चार्ज होकर वोल्टेज अगर सप्लाई करना है किसी और सर्किट को तो उस केस में हम capacitor को यूज कर सकते हैं। और बेसिकली यहाँ पे पूरी तरह वो एसी सिग्नल को पास कर रहा है, डीसी को ब्लॉक कर रहा है, ठीक है। पाँच वोल्ट जैसे देख रहे हो आप, ये डायरेक्ट कनेक्ट है तो ये capacitor चार्ज होता है, ठीक।
और डीसी सिग्नल को ये ब्लॉक करता है। इसका पॉजिटिव टर्मिनल आपको दिख जाएगा, पावर सप्लाई से पॉजिटिव से कनेक्ट है और निगेटिव टर्मिनल इससे कनेक्ट है, ठीक। अब मेरे पास एक सवाल बनता है कि भाई यहाँ पे देख रहे हो मेरा जो capacitor है वो इलेक्ट्रोलिटिक capacitor है, तो सवाल बनता ये है कि हमें इलेक्ट्रोलिटिक capacitor क्यों यूज करना है। हम यहाँ पे तो सिरेमिक capacitor भी यूज कर सकते हैं जो कि नॉन पोलर होता है, ये पोलराइज होता है, वो नॉन पोलर होता है, तो हम उस उसको क्यों नहीं यूज किए। और इसके सबसे बड़ी बात दूसरा पॉइंट ये है कि हम वन माइक्रोफैरेड, ये जो बहुत ज़्यादा कैपेसिटेंस की वैल्यू हम क्यों ले रहे हैं। ये हमारे पास दो क्वेश्चन अराइज होते हैं, तो ये चीज़ इसका पर्पज क्या है, इलेक्ट्रोलिटिक capacitor का यूज करना और इतनी हाई वैल्यू का यूज करना। तो होता ये है कि जो हमारा capacitor होता है ना, उसके बीच में जो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल होता है इलेक्ट्रोलिटिक का, वो एल्यूमिनियम टेल्टलम का बना होता है, जो कि काफ़ी पतला होता है और काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटेंस की वैल्यू ये प्रोवाइड कराता है। तो ये साइज़ में भी कंपैक्ट होने की वजह से और कैपेसिटेंस वैल्यू ज़्यादा प्रोवाइड करने की वजह से, और इसमें जो लीकेज करंट होता है ना वो बहुत मिनिमम होता है, उसकी वजह से हम इलेक्ट्रोलिटिक capacitor को प्रेफर करते हैं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है ना कि इसकी वैल्यू हाई ज़्यादा कैपेसिटेंस की वैल्यू प्रोवाइड करता है, और इसमें जो पोलरिटीज़ होती है ना वो डायइलेक्ट्रिक मटेरियल की वजह से इसकी पॉजिटिव नेगेटिव पोलरिटी क्रिएट होती है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ कि coupling capacitor जो हमने यहाँ पे यूज किया है वो वन माइक्रोफैरेड का यूज किया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है, ठीक है। तो हम कम वैल्यू का क्यों नहीं प्रेफर किए, क्वेश्चन तो ये भी बनता है। तो मैं आपको उसके बारे में डिटेल में बताता हूँ कि ये हम कम फ्रीक्वेंसी वाले या फिर सिरेमिक capacitor क्यों नहीं यूज किए कि जो कि बहुत कम कैपेसिटेंस के आता है, तो उसको क्यों नहीं यूज किया, और इतनी ज़्यादा हाई वैल्यू यूज करने का पर्पज़ क्या है यहाँ पे बेसिकली। तो आपको पता है कि जो भी हमारा सिग्नल होता है ना, जो हम सिग्नल आप इनपुट में बोलते हो वो एम्पलीफाई होकर बहुत ज़्यादा जाता है, ठीक। तो हमारी जो फ्रीक्वेंसी का रेंज होता है, जो सिग्नल जो हम बोलते हैं वो बीस हर्ट्ज से बीस किलो हर्ट्ज तक होता है, ठीक है। तो हम जो बोलते हैं उसकी क्या होता है कि जो हम, जैसे मैंने बोला, तो मैं चाहता हूँ कि मेरा जो सिग्नल है, मेरी आवाज़ है वो एम्पलीफाई हो गया है, या जो मैं बोला वही मुझे सुनाई दे, ठीक है। तो आपको पता है कि capacitor की रिएक्टिव कैपेसिटेंस जो वैल्यू होती है ना वो इन्वर्सली प्रोपोर्शन होती है फ्रीक्वेंसी की। अगर आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे, कैपेसिटेंस की वैल्यू बढ़ाओगे, तो आपकी जो inductive sorry capacitive inductance reactance की वैल्यू जो होगी वो कम होगी। जैसे मैं देख रहा हूँ फ्रीक्वेंसी एक हज़ार ले लिया, ठीक है, मैंने एक हज़ार फ्रीक्वेंसी ले लिया, वन माइक्रोफैरेड का मैंने capacitor यूज किया तो वन फिफ्टी नाइन ओम आ रहा है, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि अब कैपेसिटेंस की वैल्यू बढ़ा दिया तो और कम वैल्यू भी ली। मैं आपको यहाँ पे एक कैलकुलेटर मेरे पास है, डायरेक्ट ऑनलाइन आपको दिखा देता हूँ। ये मैंने सारे डाटा भर लिए, फ्रीक्वेंसी भर लिया, ठीक है, और मैंने मेरे पास ये कैपेसिटेंस की वैल्यू निकल के आ गई, ठीक है।
आप तो आप देख सकते हो कि जब मैंने वन माइक्रोफैरेड यूज किया तो वन फिफ्टी नाइन ओम आया, ठीक। अब फिर मैंने क्या किया कि फ्रीक्वेंसी इसका बढ़ा दिया, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पे कैपेसिटेंस की वैल्यू और कम हो गई, कैपेसिटिव रिएक्टेंस की वैल्यू कम हो गई, ठीक है। तो एक, एक प्रकार से ये रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। जितना ज़्यादा आप कैपेसिटेंस की वैल्यू रखते हो ना, उतना आपको रिएक्टेंस की वैल्यू कम मिलती है, मतलब रेजिस्टिव वैल्यू कम मिलती है, ठीक। तो क्या होता है कि यहाँ से जो भी सिग्नल जाता है ना, अब जैसे मान लो हंड्रेड नैनो फैरेड का मैंने कैपेसिटेंस की वैल्यू ले लिया, ठीक। अब हंड्रेड नैनो फैरेड के केस में क्या होगा कि जब आप इसका वो निकालोगे, क्या बोलते हैं, कैपेसिटिव रिएक्टेंस, वो निकालोगे ना, तो ये बहुत ज़्यादा आएगा। देख रहे हो पंद्रह सौ इक्यानवे ओम आ रहा है, ठीक है, जो कि हंड्रेड नैनो फैरेड है और मेरा वन माइक्रो फैरेड में एक सौ साठ ओम आ रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा इसकी रजिस्टिव वैल्यू है, जो कि हमारा जो भी सिग्नल होगा ना, उसका जो स्ट्रेंथ है ना वो कम कर देगा। इसका जो करंट की वैल्यू है ना, जो इस पावर होगा ना सिग्नल का, वो बहुत कम कर देगा। जैसे मान लो ये देखो, मैं आपको दिखा रहा हूँ एनिमेशन के माध्यम से, ये बहुत कम कर देगा इसका पावर, ठीक। इसीलिए हम हाई कैपेसिटेंस की वैल्यू यूज किए। समझ में आ गया आपको ये चीज़, ये पर्पज है, ठीक। अब आगे आप एम्पलीफायर वगैरह यूज करके, एम्पलीफायर मतलब ट्रांजिस्टर वगैरह सर्किट बना के एम्पलीफायर सिग्नल को एम्पलीफाई करके आगे अपने स्पीकर वगैरह में लगा के एम्पलीफाई कर सकते हैं सिग्नल, सिंपल सा। तो ये बेसिकली पर्पज आपको समझ गया, कैपेसिटेंस की वैल्यू ज़्यादा इसलिए रखा जाता है ताकि आपको रिएक्टिव जो रेजिस्टिव रिएक्टेंस है ना वो बहुत कम मिले और हमारा जो सिग्नल का पावर है वो लॉस बिल्कुल भी ना हो। तो ये रहता है coupling capacitor का बेनिफिट्स, मैंने आपको डिटेल में बता दिया, ठीक है। अब ये है कि इसका पर्पज आपको समझ में आ गया, एसी सिग्नल को पास कराना, डीसी को ब्लॉक करना, ठीक। अब आगे आने वाली वीडियो में हम डी coupling capacitor के बारे में बात करेंगे, जिसमें क्या होगा कि डीसी सिग्नल जो है ना पास होगा और एसी सिग्नल ब्लॉक होगा। ये पर्पज हम आपको डिटेल में बताएंगे, वो कैसे काम करता है। अभी के लिए आपको अगर वीडियो अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe my YouTube channel electronics puzzle, और बेल आइकन को हिट जरूर कर देना ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। Thank you, thank you so much for watching this video.